अपराध शाखा के अनैतिक मानव तस्करी विरोधी दस्ते ने 11 वर्षीय बालिका को घरेलू कामकाज के लिए खरीद कर गर्म चाकू व सिगरेट के चटके देकर अमानवीय प्रताड़ना देने वाली आरोपी हिना खान को बेंगलुरु से गिरफ्तार किया है। आरोपी हिना खान तीन महीने से फरार थी। इस गंभीर मामले की आरोपी हिना खान करीब तीन माह से फरार थी। इस बीच मामले की चार्जशीट भी न्यायालय में पेश की गई, लेकिन nagpur की पुलिस टीम आरोपियों के बेंगलुरु स्थित मकान पर नजर रख रही थी। उसके घर पर लौटते ही पुलिस ने हिरासत में लिया है। बेंगलुरु स्थित घर से विदेश भागने की तैयारी के दौरान ही पुलिस ने हिना को हिरासत में लिया है। इसके बाद पुलिस उसे nagpur लेकर आई है। ज्ञात हो कि हुड़केश्वर के अथर्व नगरी निवासी आरोपी अरमान खान, उसकी पत्नी हीना खान और साले अजहर उर्फ अजरुद्दीन खान ने करीब एक साल पहले पीड़ित बालिका को बेंगलुरु से उसके माता-पिता से खरीद कर लाया था। उसके पालकों को आरोपियों ने बालिका को पढ़ाने लेकर जाने का झांसा दिया था। nagpur में लाने के बाद बालिका को बाथरूम में रखा जाता था। वहीं आरोपी अरमान खान और अजहर खान बालिका को सिगरेट के चटके देकर बलात्कार करते थे, जबकि हिना भी बालिका को गर्म तवे से चटके देकर प्रताड़ित करती थी। उससे घर के पूरे काम कराए जाते थे। इस मामले में चाइल्ड लाइन सदस्य की शिकायत पर हुड़केश्वर पुलिस ने 30 अगस्त को आरोपी अरमान खान व अजहर खान, सरदार सैयद, सलमान सैयद और हीना खान के खिलाफ बलात्कार, पॉक्सो, बाल न्यायालय अधिनियम सहित विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज किया था। इसके कुछ दिन बाद ही अरमान खान व अजहर खान को गिरफ्तार किया था, लेकिन आरोपियों को पुलिस थाने में वीआईपी ट्रीटमेंट दिए जाने का मामला सामने आते ही थाने के पीएसआई बालू राठौड़ को निलंबित कर थानेदार जगवेंद्र सिंह राजपूत का तबादला किया गया था।
अ, पुलिस थाने अ, हुड़केश्वर में जो कंप्लेंट हुई थी सी आर नंबर छः सौ उनासी, तो उसमें अंडर सेक्शन 370 और 376 है और टॉर्चर की केस है, जुवेनाइल जस्टिस है, पोक्सो एक्ट है। इसमें पीड़ित विक्टिम जो है 12 साल की है और इसी केस में 5 आरोपी अ, मतलब अब तक अरेस्ट हुए हैं। पांचवी जो हिना खान है ये मुख्य आरोपी इसलिए थी क्योंकि इस बच्ची को बेंगलोर से nagpur तक उसने ही लाया था और यहाँ पर लाने के बाद कुछ दिन अच्छा उसको बिहेव किया, फिर बाद उसके बाद उसको टॉर्चर करना, बाथरूम में बंद करके जाना, खाना नहीं देना, ये सब बातें हुई। और उसको जब टॉर्चर करके मारहान की और पीठ में जलाने के जो निशान हमने देखे तो उसमें बच्ची को इंट्रोगेशन किया हमने, तो उसने बताया कि उसके हाथ से कुछ गलती होती थी उसको मार पड़ती थी और भूखा भी रहना पड़ता था। तो ये सब बात बच्चे ने बताने के बाद उसी तरह से इन्वेस्टिगेशन हमने किया है। इसके पहले हमने मतलब पूरा बेसिक जो इन्वेस्टिगेशन था कंप्लीट करके चार्जशीट भेजी है माननीय न्यायालय में। और जब हिना खान को हम ढूंढ रहे थे तो बेंगलोर में थी और बेंगलोर में मिली नहीं, और दो बार हमारी टीम जाकर भी आई थी वहाँ पर। तो इस बार हमने आफ्टर चार्जशीट मैं खुद गई थी वहाँ पर लोकल पुलिस की मदद से हीना को हमने ढूंढ निकाला और कल ही हम उसको लेकर आए हैं। आज हम उसको न्यायालय में पेश कर रहे हैं। एक्चुअली विक्टिम के जो भाई और पिता हैं, ये उस मतलब फैमिली एकदम गरीब घर की है और वो चौकीदार का काम करता है विक्टिम का फादर। तो वहाँ पर एक ही घर में शायद रहते हैं सब, पूरी फैमिली उनके साथ बच्चे वगैरह। तो बड़ा भाई जो विक्टिम का है सलमान यहाँ का, इसमें जो आरोपी उसको बनाया है हमने, तो उसने क्या किया कि जब ये विक्टिम छोटी थी छः साल की और उसकी एक छोटी बहन, तो दोनों घर में खेलती थी। तो दोपहर के समय वो जब घर में काम करके आता था तो उसने पहली बार उसको सेक्सुअल असल्ट किया दोनों के साथ। फिर वो बढ़ता ही गया। तो विक्टिम ने कंप्लेंट की थी फादर से, मगर उसके पापा ने बिल्कुल इसमें मतलब ध्यान नहीं दिया और उसको ही चुप करा कर रख दिया। तो इससे क्या हुआ कि घर में अत्याचार होता रहा और बच्चियों के साथ गलत ही होता रहा। फिर दरमियान हीना खान वहाँ पर मिली उनको, तो हीना को उस टाइम ये सब पता नहीं था। जब वो बच्ची को लेकर आए nagpur में कि उसको पढ़ा लेते, शिक्षा देते थे, तो यहाँ पर आने के बाद हीना का जो भाई है अजरुद्दीन, तो उसने उसके साथ गलत किया। तब विक्टिम ने उसको बताया कि अजरुद्दीन ने मेरे साथ जो गलत किया वहाँ पर सलमान भी उसके साथ यही करता था। तो हीना को ये बात पता चली, फिर भी उसके टॉर्चर में मतलब बढ़ बढ़ गई वो सब टॉर्चर और उसके साथ सेक्सुअल असल्ट वगैरह। फिर घर में सब लोगों को ये बात पता चली कि विक्टिम के साथ पहले क्या हुआ था। तो बाद में घर, इसके घर में भी वही हुआ उसके साथ, और जब इसको रेस्क्यू किया तब ये सब सामने आई बात।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पांसी की रिपोर्ट।